जगदीशपुर प्रखंड में छिटपुट घटनाओं के बीच पंचायत चुनाव का मतदान लगभग बासठ प्रतिशत वोटिंग के साथ संपन्न हुई। वोटिंग सुबह से देर शाम तक होती रही। बुधवार सुबह से ही पंचायत चुनाव को लेकर मतदान करने के लिए सभी मतदान केंद्रों पर मतदाताओं की कतार दिखने लगी। जैसे जैसे दिन बढ़ने लगा, मतदाताओं की कतार भी बढ़ने लगी। यह सिलसिला शाम तक बदस्तूर जारी रहा। संध्या पाँच बजे के बाद भी लोकनाथ उच्च विद्यालय जगदीशपुर, मध्य विद्यालय जोगीवीर, मध्य विद्यालय टरडीहा, मध्य विद्यालय कोला नारायणपुर सहित करीब एक दर्जन मतदान केंद्र पर मतदाताओं की कतार लगी रही, जिससे मतदान समय बीत जाने के बाद भी देर शाम तक मतदान कराया गया। मतदान को लेकर महिलाओं में काफी उत्साह देखा गया। पुरुषों ने भी मतदान में बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। गांव की सरकार चुनने में युवा मतदाताओं के साथ साथ वृद्ध मतदाताओं ने मताधिकार का उत्साह के साथ प्रयोग किया। बता दें कि मतदान आरंभ होते ही प्रखंड के भवानीपुर दूसरी पंचायत अंतर्गत मतदान केंद्र संख्या एक सौ उनसठ के ईवीएम में तकनीकी खराबी आ गई। करीब तीन घंटे के बाद वहां मतदान आरंभ हुआ। इसके अलावा भी कई जगहों पर ईवीएम में तकनीकी खराबी आई, लेकिन उन्हें शीघ्र ही दुरुस्त कर लिया गया, उन्हें बदल दिया गया। प्रखंड के कई जगहों पर बायोमेट्रिक मशीन में नेटवर्क नहीं आने की भी शिकायत मिलती रही। अंततः अधिकांश मतदान केंद्रों पर बिना बायोमेट्रिक के ही मतदान कराया गया। मतदान के दौरान कहीं से हंगामा एवं कोई अप्रिय घटना की सूचना नहीं मिली। मतदान को लेकर हर जगह सुरक्षा व्यवस्था चाक चौबंद रही। सभी मतदान केंद्रों पर शांतिपूर्ण मतदान कराया गया। इधर जिलाधिकारी सुब्रत कुमार सेन तथा एसएसपी निताशा गुड़िया ने मतदान के दौरान बैजानी पंचायत, जगदीशपुर पंचायत, सैनो पंचायत सहित करीब एक दर्जन मतदान केंद्रों पर पहुंचकर मतदान कार्य का जायजा लिया। भागलपुर में पंचायत चुनाव के दूसरे चरण में जगदीशपुर के 208 मतदान केंद्रों पर वोट डाले गए। आज पुत्रों की लंबी आयु, सुख और समृद्धि को लेकर महिलाओं के द्वारा किया जाने वाला जिउतिया पर्व भी है, जिसमें 36 घंटा निर्जला रहकर महिलाएं ईश्वर से अपने पुत्र की लंबी आयु की कामना करती हैं। बावजूद इसके मतदान केंद्रों पर महिलाओं की लंबी कतार वोटिंग के लिए देखी गई। महिलाएं विकास करने वाले उम्मीदवार को इस बार अपना प्रतिनिधि बनाए जाने की बात कर रही थी। वहीं पहली बार वोटिंग कर रही महिलाओं में भी काफी उत्साह देखा गया और वे विकसित समाज और पंचायत बनाए जाने को लेकर अच्छे प्रतिनिधि चुनने की बात कर रही थी।
देर से हैं लाइन में?
ती, तीन घंटा से ती, तीन घंटा से।
लाइन लाइन में कितना देर से? कितना परेशानी हो रही है?
परेशानी हो रहलै कखन ऐसने छियै।
जितिया पर्व किए हुए आप लोग
हाँ जितिया पर्व करै छियै। से से।
भूखे प्यासे धूप में बैठे हुए हैं।
तऽ तब आब की करबै छै
क्या कि जल्दी से काम होगा और क्या।
कितना देर से बैठे हुए हैं?
तीन घंटा से बैठे हैं।
लेकिन अभी तक वोट नहीं दे पाए हैं।
नहीं अभी नहीं हुआ है।
काहे इतना लेट लग रहा है?
काहे लेट लगा है तो पता नहीं अब।
ये होंगे क्या किए हैं?
हाँ। जितिया पर्व किए हैं।
कितना देर से परेशान है?
तीन घंटा से बैठे हुए हैं।
कोई ध्यान नहीं दे रहा है।
नहीं अभी कोई जति नहीं है।
ऐसा नहीं हो रहा है।
कितना देर से है?
अभी तो हम एक घंटा से आए हैं।
Bhagalpur ज़िले के शाहकुंड प्रखंड में त्रिस्तरीय पंचायत के चौथे चरण में होने वाले चुनाव के लिए नामांकन के तीसरे दिन कई पंचायत के दिग्गजों ने अपना नामांकन पर्चा भरा। निवर्तमान मुखिया सहित कई प्रत्याशियों ने अपनी जीत के दावे किए। इस दौरान सुरक्षा व्यवस्था के पुख्ता इंतज़ाम किए गए थे। खुद शाहकुंड थाना अध्यक्ष अनिल कुमार विधि व्यवस्था की मॉनिटरिंग कर रहे थे। मंगलवार को विभिन्न पंचायत से आए 35 अभ्यर्थियों ने मुखिया पद के लिए नामांकन का पर्चा भरा। वहीं समिति पद के लिए 48 लोगों ने अपना नामांकन दर्ज कराया। सरपंच पद के लिए 29 लोगों ने, वहीं वार्ड और पंच पद के लिए सैकड़ों लोगों ने अपना नामांकन पर्चा भरा। शाहकुंड बीडीओ निर्वाची पदाधिकारी अभिनव भारती ने बताया कि नामांकन के दौरान धारा 144 लागू रही और शांतिपूर्ण नामांकन कराने को लेकर स्थानीय पुलिस मुस्तैदी से तैनात रही। नाथनगर के नरगा स्थित महाशय ड्योढ़ी दुर्गा स्थान में बांग्ला विधि विधान से बोधन कलश स्थापना के साथ माँ दुर्गा की पूजा अर्चना प्रारंभ हो गई। देवी दुर्गा के आवाहन को लेकर देर शाम करीब साढ़े चार बजे महाशय ड्योढ़ी मंदिर से बोधन घट निकाला गया, जो ढोल, ढाक, गाजे बाजे व शंखनाद के साथ मंदिर परिसर से निकलकर बंगाली टोला घाट पहुँचा। वहीं भक्ति भाव व वैदिक मंत्रोच्चार के साथ बोधन कलश में गंगा जल भरकर वापस मंदिर परिसर पहुँची। मंदिर परिसर में पूजा अर्चना के साथ बोधन कलश को स्थापित किया गया। इसके पश्चात भक्तों के बीच कौड़ियाँ लुटाई गई। कौड़ी लूटने के लिए भक्तों में होड़ सी मच गई। कौड़ियों का महत्व सीधे कुबेर धन की प्राप्ति से है, जिसे कौड़ी मिल गई मानो उसे धन धान्य व वैभव की प्राप्ति हो गई। मंदिर समिति के देवाशीष बनर्जी ने बताया कि निकाली गई बोधन घट में बंगाली समाज की महिलाएँ व पुरुष शामिल हैं। इस दौरान महिलाओं ने एक दूसरे को सिंदूर पहनाकर माँ दुर्गा से सुख समृद्धि व शांति की कामना की। बोधन कलश स्थापना के साथ ही बांग्ला रीति रिवाज से माँ दुर्गा की पूजा शुरू हो जाती है। मौके पर शेखर घोष, डॉक्टर दीपचंदा घोष, मिट्ठू आचार्य, देवाशीष बनर्जी समेत अन्य लोग मौजूद थे। इन दिनों Bhagalpur सहित पूरे देश में आज़ादी के पचहत्तरवें वर्ष होने के उपलक्ष्य में आयोजित अमृत महोत्सव के तहत लोगों को उनके न्यायिक अधिकार के विषय में जागरूक किया जा रहा है। इसके लिए पंचायत स्तर से जिला स्तर तक शिविर लगाया गया है। जानकारी जिला विधिक सेवा प्राधिकार के सचिव अतुल वीर सिंह ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी। उन्होंने बताया कि अधिकतर लोग अपने कानूनी अधिकार पूरी तरह से नहीं जानते हैं। उन्हें उनके अधिकारों के प्रति जागरूक करने के लिए जागरूकता अभियान चलाया जाएगा। इसके अलावा बच्चों और महिलाओं के कल्याण के लिए सरकार की चलाई जा रही योजनाओं के बारे में विस्तार पूर्वक बताया जाएगा। यह शिविर 2 अक्टूबर से 14 नवंबर तक चलेगा। बिहार मेडिकल समिट के तत्वाधान में पटना के मौर्या होटल में आचार्य चरक चिकित्सा समागम 2021 समारोह आयोजित किया गया, जिसमें बिहार में उत्कृष्ट कार्य करने वाले चिकित्सकों को आचार्य चरक चिकित्सा सम्मान से नवाजा गया। इस समारोह में भागलपुर के शिशु रोग विशेषज्ञ एवं जीवन जागृति सोसाइटी के अध्यक्ष डॉक्टर अजय कुमार सिंह को भी चरक स्मिता सम्मान समारोह स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे एवं पंचायती राज मंत्री सम्राट चौधरी के हाथों दिया गया। डॉक्टर सिंह को यह सम्मान नवजात शिशु के क्षेत्र में सर्वप्रथम बिहार में नवजात शिशु के आईसीयू में वेंटिलेटर एवं ब्लड गैस एनालाइजर जैसी अत्याधुनिक मशीन लाकर इस क्षेत्र में आधुनिकता लाने के लिए चयनित किया गया और बेस्ट पेडियाट्रिशियन इन बिहार का सम्मान दिया गया। इस सम्मान में कुल 40 चिकित्सकों को सम्मानित किया गया। अंग क्षेत्र से डॉक्टर अजय कुमार को यह सम्मान दिया गया। उसके बाद विभिन्न स्पेशलिटी के बीच अपने क्षेत्र में बिहार में क्या प्रगति है, क्या संभावनाएँ हैं, इस पर चर्चा हुई। इसमें विस्तार से बिहार में kidney transplant, brain surgery, joint replacement इत्यादि पर बातें हुई।
यह सम्मान था आचार्य चरक चिकित्सा सम्मान समारोह और इसमें प्रदेश के 25 नामी गिरामी चिकित्सकों को दिया गया जो अपने अपने क्षेत्र में अच्छा कार्य कर रहे हैं। मुझे फक्र है कि हमें भी इस सम्मान से नवाजा गया और हमें दिया गया कि हमने बिहार में सर्वप्रथम वेंटिलेटर और ब्लड गैस एनालाइजर जैसे अत्याधुनिक मशीन लाकर हमने आधुनिकता का प्रवेश किया नवजात शिशु के क्षेत्र में, इसीलिए हमें चुना गया। और यह अवार्ड जो है स्वास्थ्य मंत्री श्री मंगल पांडे एवं श्री सम्राट चौधरी के हाथों दिया गया। तो काफ़ी अच्छा रहा। इसके बाद एक गोष्ठी हुई जिसमें नी रिप्लेसमेंट।
दो शराब तस्कर मंगलवार की सुबह बिहार के बांका जिला की चांदन पुलिस के हाथ लगे। पकड़े गए दोनों तस्कर मुंगेर एवं लखीसराय ज़िले के हैं। वे एक ठेले पर लोड ट्रैक्टर के तीन टायर के अंदर छिपाकर आठ सौ तिरपन बोतल विदेशी शराब मुंगेर लेकर जा रहे थे, लेकिन सामान्य वाहन चेकिंग के दौरान पुलिस ने उन्हें देवघर बांका की सीमा स्थित दर्दमाला चेक पोस्ट पर धर दबोचा। पुलिस के अनुसार शराब की बोतलों में भरे टायर कुछ इस तरह ठेले पर लाए जा रहे थे जैसे ऐसा लगे कि उन्हें किसी ट्रैक्टर में रिप्लेस करने के लिए ले जाया जा रहा हो। आशंका होने पर पुलिस ने जब तलाशी ली तो ट्रैक्टर के तीनों पहियों से पाँच सौ तिरासी बोतल विदेशी शराब बरामद किए गए। पुलिस ने मौके पर शराब सहित ठेले को जब्त करते हुए ठेले को लेकर मुंगेर जा रहे दो शख्स को गिरफ़्तार कर लिया। गिरफ़्तार दोनों शख्स मुंगेर एवं लखीसराय ज़िले का है। चांदन पुलिस ने बताया कि गिरफ़्तार किए गए शराब तस्करों में से एक ने अपना नाम लखीसराय का रहने वाला परवीन पासवान तथा दूसरे ने अपना नाम मुंगेर का रहने वाला विनय कुमार के रूप में बताया है। पुलिस उनसे पूछताछ कर रही है। ज्ञात हो कि चांदन थाना क्षेत्र में ही कुछ दिन पूर्व एक ठेले पर बने गुप्त चैम्बर में छिपाकर झारखंड से मुंगेर ले जा रही देसी एवं विदेशी शराब की एक बड़ी खेप पुलिस ने पकड़ी थी। उक्त कार्रवाई में भी पकड़े गए शराब तस्कर मुंगेर के कासिम बाज़ार इलाके के ही रहने वाले बताए गए थे।